जय हिंद। आज की इस वीडियो में हम कर्णस्य दानवीरता, जो कि हमारे पीयूषम का बारहवां अध्याय है, इसको हम हिंदी में डिस्कस करने वाले हैं। कर्णस्य दानवीरता जो पाठ है वह एक संवादात्मक पाठ है, अर्थात इसे एक संवाद के रूप में लिखा गया है। इस पाठ में दो व्यक्तियों के संवाद अर्थात बातचीत को दिया गया है। तो चलिए हम उसी बातचीत को डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, यह हमारा पाठ परिचय है जो कि संस्कृत में दिया गया है, तो इसे हम हिंदी में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, यह पाठ भास द्वारा रचित कर्णभार नामक नाटक का एक विशेष भाग है। इस नाटक की कहानी को महाभारत से ग्रहण किया गया है। महाभारत युद्ध में कुंती पुत्र कर्ण कौरवों के पक्ष से युद्ध करते हैं। कर्ण के शरीर से जुड़ी कवच और कुंडल उनकी रक्षा करते हैं। जब तक कर्ण के शरीर पर कवच और कुंडल है तब तक कर्ण को कोई नहीं मार सकता। इसलिए अर्जुन की मदद करने के लिए इंद्र ने दानवीर कर्ण के शरीर से छल से कवच और कुंडल ले लिए। कर्ण खुशीपूर्वक कवच और कुंडल दे देते हैं। भास के तेरह नाटक उपलब्ध हैं, उनमें कर्णभार अति सरल अभिनय है। देखिए, यह जो पाठ है कर्णस्य दानवीरता पाठ, वह कहाँ से लिया गया है? तो भास के द्वारा जो रचा गया है, भास के द्वारा जो लिखा गया है कर्णभार नामक नाटक, उसी से लिया गया है। और यह जो कर्णभार नाटक सॉरी कर्णभार नाम का जो नाटक है, जो इसकी जिसकी कहानी है वह महाभारत से ली गई है। देखिए, जो कर्ण होते हैं वह कुंती के पुत्र होते हैं, कुंती के पुत्र होते हैं, परंतु वह महाभारत का जो युद्ध होता है उसमें वह कौरवों के पक्ष से युद्ध करते हैं, क्योंकि दुर्योधन ने उनकी काफ़ी सहायता की थी, इसलिए। देखिए, कर्ण के शरीर पर एक कवच और कुंडल रहता है जन्म के समय से ही, जो उनकी रक्षा करता है, और उनके शरीर पर जब तक यह कवच कुंडल रहेगा तब तक उन्हें कोई नहीं मार सकता। इसलिए अर्जुन की मदद करने के लिए जो इंद्र भगवान है उन्होंने छलपूर्वक उनसे वह कवच और कुंडल ले लिया, और जो हमारे कर्ण जी थे वो काफ़ी खुशीपूर्वक उन्हें वो दे देते हैं। जो हमारे भास जी ने कर्णभार नामक नाटक का रचना किया है उसके कुल तेरह खंड है, जिनमें से कर्णभार अति सरल अभिनय है, अर्थात इसका अभिनय करना काफ़ी आसान है। देखिए, यहाँ से हमारा पाठ का शुरुआत होता है जो कि संस्कृत में दिया गया है, तो इसकी चर्चा हम हिंदी में कर लेते हैं। देखिए, इसके पश्चात ब्राह्मण के रूप में इंद्र प्रवेश करते हैं। जो पहले कार्यक्रम होता है नाटक में, उसके पश्चात ब्राह्मण के रूप में इंद्र प्रवेश करते हैं। हे मेघा, और बोलते हैं इंद्र, शक्र का अर्थ होता है इंद्र। इंद्र बोलते हैं, हे मेघा, सूर्य से कहो आप जाएं। हे मेघा अर्थात तो बादल से कहते हैं कि हे बादल, तुम सूर्य से कहो कि वो चले जाएं, ताकि जब मैं कर्ण के पास जाऊं तो वो मुझे पहचान ना सके। कर्ण के निकट जाकर, हे कर्ण, बहुत बड़ी भिक्षा मांगता हूँ। वह कर्ण के निकट जाते हैं और बोलते हैं कि हे कर्ण, मैं बहुत बड़ी भिक्षा मांगता हूँ। कर्ण बोलते हैं, भगवान मैं प्रसन्न हूँ, मैं कर्ण आपको प्रणाम करता हूँ। कर्ण बोलते हैं कि भगवान, मैंने आपका दर्शन करके मैं आप बहुत प्रसन्न हो गया हूँ, मैं कर्ण आपको प्रणाम करता हूँ। शक्र जो इंद्र भगवान है वो अपने मन में सोचते हैं, मुझे क्या कहना चाहिए। अब उन्होंने तो जो कर्ण थे उन्होंने उन्हें उनसे प्रणाम किया था, तो वह उन्हें क्या आशीर्वाद दे, दे रहे हैं, यही इसी के बारे में वह सोचते हैं। यदि दीर्घायु हो कहूँगा तो दीर्घायु हो जाएगा, और यदि नहीं कहता हूँ तो मूर्ख समझेगा। यदि कर्ण कर्ण सॉरी शक्र शक्र के रूप शक्र जो हैं अर्थात जो इंद्र भगवान है, यदि वह कर्ण को दीर्घायु हो कहते हैं तो इंद्र सॉरी कर्ण दीर्घायु हो जाएंगे, और यदि कुछ नहीं कहते हैं तो कर्ण जो हैं वो इंद्र को मूर्ख समझेंगे, अतः दोनों को हटाकर क्या कहूँ। अब वह सोच में पड़ जाते हैं कि इन दोनों के अलावा मैं क्या कहूँ। अच्छा देखता हूँ। प्रकट होकर हे कर्ण, उनके अर्थात उनके समक्ष आकर कहते हैं, हे कर्ण, सूर्य के समान, चंद्रमा के समान, पर्वत के समान और सागर के समान तुम्हारा यश रहे। वह कहते हैं कि तुमने जो भी काम किया है वह सूर्य के समान, चंद्रमा के समान, पर्वत के समान और सागर के समान हमेशा ही ऐसा ही चीर अस्थायी रहेगा। तब थोड़ा कर्ण भी सोच में पड़ जाते हैं और बोलते हैं, भगवान दीर्घ आयु रहो क्यों नहीं कहते, अथवा यही उचित है। अब यह सुनकर कर्ण बोलते हैं कि आपने दीर्घायु रहो क्यों नहीं कहा, चलिए यह भी सही है। और कहते हैं कि मनुष्य द्वारा धर्म यत्न पूर्व साध्य है, अर्थात मनुष्य द्वारा धर्म, जिस प्रकार मनुष्य अपने शरीर की रक्षा करता है उसी प्रकार धर्म की भी रक्षा करता है। राजलक्ष्मी सर्प सर्प की जिह्वा की तरह चंचल होती है, जो धन संपत्ति होता है वह सर्प की जिह्वा की तरह चंचल होती है, इसलिए प्रजा का पालन बुद्धि से करना श्रेय श्रेष्ठ कार्य है, क्योंकि शरीर के नाश हो जाने पर भी गुण रहता ही है। देखिए जो जो हमारे इंद्रजीत इंद्रजीत है वो आशीर्वाद देते हैं कर्ण को कि हे कर्ण, सूर्य के समान, चंद्रमा के समान, पर्वत के समान और सागर के समान तुम्हारा यश रहे। इसी पर वह कर्ण कहते हैं कि जो धन संपत्ति है वह तो सर्प के जीवा की तरह है, आज है और कल चली जाएगी, परंतु जो गुण है वह शरीर के नाश हो जाने पर भी रहता है। तो आपने जो आशीर्वाद दिया है वह मुझे उचित है। अब देखिए आगे कर्ण बोलते हैं कि भगवान आप क्या चाहते हैं, मैं आपको क्या दूं। आगे कर्ण पूछते हैं उनसे, शक्र के रूप में इंद्र आए हैं तो उनसे पूछते हैं कि भगवान आप क्या चाहते हैं, मैं आपको क्या दूं। अब देखिए हमारा सेकंड सॉरी यहाँ से हमारा फिर आगे कहानी स्टार्ट होता है और जो नाटक है वो स्टार्ट होता है। इसके इसको भी हम हिंदी में डिस्कस कर लेते हैं। जब कर्ण पूछते हैं कि भगवान आप क्या चाहते हैं, आपको क्या चाहिए, तो शक्र बोलते हैं, जो इंद्र जी हैं वो बोलते हैं कि बहुत बड़ी भिक्षा की याचना करता हूँ, मैं तुमसे बहुत बड़ी भिक्षा माँगता हूँ। फिर कर्ण बोलते हैं बहुत बड़ी भिक्षा आपको दूंगा, आप बहुत बड़ी भिक्षा मांग रहे हैं ना, मैं आपको बहुत बड़ी भिक्षा दूंगा। चलिए मैं आपको अलंकारों से युक्त एक हज़ार गाय देता हूँ, अर्थात मैं आपको आभूषणों से युक्त एक हज़ार गाय देता हूँ। तब इंद्र भगवान बोलते हैं एक हज़ार गाय, कुछ समय दूध पीऊंगा, नहीं चाह नहीं चाहता हूँ कर्ण, नहीं चाहता हूँ। अब इंद्र जी बोलते हैं कि एक हज़ार गाय लेकर मैं क्या करूँगा, कुछ समय दूध पीऊँगा, उसके बाद क्या करूँगा, नहीं चाहता हूँ कर्ण, नहीं चाहता हूँ। फिर कर्ण बोलते हैं क्या नहीं चाहते हैं, यह भी सुनिए, कई हजार घोड़े आपको देता हूँ, मैं आपको कई हजार घोड़ा देता हूँ, जाइए ले लीजिए। तो फिर इंद्र बोलते हैं घोड़े, कुछ समय चढ़ूंगा, नहीं चाहता हूँ कर्ण, नहीं चाहता हूँ। घोड़े घोड़े लेकर मैं क्या करूँगा, कुछ समय चढ़ूंगा और उसके बाद फिर बोलते हैं कि नहीं चाहता हूँ कर्ण, नहीं चाहता हूँ। फिर कर्ण बोलते हैं क्या नहीं चाहते हैं, यह भी सुना सुनिए, हाथियों का एक समूह आपको देता हूँ, आपको मैं हाथी का एक समूह देता हूँ। फिर देखिए जो इंद्रजीत है वो बोलते हैं हाथी कुछ समय चढ़ूंगा, नहीं चाहता हूँ कर्ण, नहीं चाहता हूँ। वह हाथियों का समूह भी नहीं लेना चाहते हैं। फिर कर्ण बोलते हैं कर्ण बोलते हैं कि क्या नहीं चाहते हैं, दूसरा भी सुने, अत्यधिक सोना देता हूँ, मैं आपको काफ़ी ज़्यादा सोना देता हूँ। तो फिर शक्र जो है, जो इंद्र जी हैं, वह लेकर जाता हूँ ऐसा कहते हैं और कुछ दूर जाकर ऐसा सोचते हैं कि जा रहा हूँ ले लेने जो सोना था उसे, फिर बोलते हैं कि नहीं चाहता हूँ कर्ण, नहीं चाहता हूँ, क्योंकि वो तो वहाँ आए थे कवच और कुंडल के लिए, इसलिए वह सोना वोना कुछ नहीं, ये सब तो ऐसे ही बात को जो तो होता है ना, अपना एथी बना रहे थे, मार्केट बना रहे थे कवच कुंडल तक पहुँचने के लिए। तो सोना का सोना सुने तो कुछ देर आगे बढ़ के फिर बोलते हैं कि नहीं चाहता हूँ कर्ण, नहीं चाहता हूँ। फिर कर्ण बोलता है तब मैं पृथ्वी जीत कर देता हूँ। तब कर्ण बोलते हैं कि मैं आपको पृथ्वी, पूरी पृथ्वी जीत कर देता हूँ। फिर इंद्र भगवान बोलते हैं पृथ्वी लेकर क्या करूँगा। फिर आगे देखिए, आगे बोलते हैं कर्ण तो फिर अग्निष्टोम यज्ञ का फल देता हूँ। देखिए अग्निष्टोम यज्ञ होता है, एक पाँच दिन का यज्ञ होता है जो कि वसंत ऋतु में किया जाता है स्वर्ग की प्राप्ति के लिए। तो उसका फल क्या होता है, तो उसका फल स्वर्ग की प्राप्ति होता है। तो कर्ण बोलते हैं कि मैं आपको अग्निष्टोम योग का फल देता हूँ। तो शक्र बोलते हैं अग्निष्टोम यज्ञ के फल से क्या करूँगा, अर्थात उसे भी वह मना कर देते हैं। तब मैं अपना सिर देता हूँ। अब कर्ण जो, कर्ण जो थे वह हार चुके थे और बोलते थे उन्होंने और उन्होंने उनके पास जितना भी ऑप्शन था सबका वो यूज कर लिए थे। तो वह अंत में हार कर बोलते हैं कि मैं अपना सिर देता हूँ आपको। तब इंद्र जो थे, इंद्र, इंद्र जी तो इंद्र, इंद्र जी बोलते हैं कि नहीं नहीं, बोलते हैं इंद्र जी नहीं नहीं, मुझे यह नहीं चाहिए। आगे देखिए, आगे फिर कर्ण बोलते हैं डरे नहीं डरे नहीं, प्रसन्न हो, दूसरा भी सुने। आगे वो बोलते हैं कर्ण जी कि डरे नहीं डरे नहीं, अर्थात आप डरिए मत, प्रसन्न रहिए, मैं आपको दूसरा ऑप्शन बताता हूँ कि आप ये ले लीजिए। मेरे शरीर के रक्षा के लिए मेरा जन्म इन कवच और कुंडलों के साथ हुआ। जो कर्ण जी थे वो बोलते हैं कि देखिए मेरा शरीर की रक्षा के लिए मेरा जन्म जब हुआ तभी से मुझे कवच और कुंडल प्राप्त है, इसे हजारों देवता और असुर भी भेद नहीं भेद सकते हैं। फिर भी यदि आपको यह कवच और कुंडल लेने की इच्छा है तो मैं प्रसन्नतापूर्वक देता हूँ। देखिए कर्ण बोलते हैं कि मेरा जन्म हुआ है इस कवच और कुंडल के साथ ताकि मेरे शरीर की रक्षा हो सके, इसे हजारों देवता और असुर भी नहीं भेज सकते हैं, यह इतना ताकतवर है। यदि आपको यह कवच और कुंडल लेने की इच्छा है तो बोलिए, मैं आपको प्रसन्नतापूर्वक देता हूँ। फिर देखिए आगे इंद्र जी क्या बोलते हैं। आगे इंद्र जी बोलते हैं हर्ष के साथ, अर्थात खुशी के साथ, दीजिए दीजिए, अर्थात वो तो आए थे, थे आए थे कवच और कुंडल के लिए, इसलिए वह खुश होकर बोलते हैं कि दीजिए दीजिए। अपने मन में, अपने मन में अब कर्ण सोचते हैं कि इससे इसको क्या काम, अर्थात वह तो एक ब्राह्मण के रूप में इंद्र जी आए थे, तो वह अब जो कर्ण जी थे वो सोच में पड़ गए कि एक ब्राह्मण कवच और कुंडल लेकर क्या करेगा, क्या यह कपटी बुद्धि वाले कृष्ण की योजना तो नहीं। अब वो सोचते हैं कि कहीं यह तो कृष्ण ने तो इन्हें नहीं भेजा है, वह भी हो अनुचित, अनुचित सोचने के लिए धिक्कार है, संदेह नहीं, संदेह नहीं है, बोलकर ग्रहण करें। अर्थात जो कृष्ण, जो कर्ण थे वो सोचते हैं कि कहीं इसे तो कृष्ण ने तो नहीं भेजा है, वह भी हो, अर्थात वो बोलते हैं कि कुछ भी हो अनुचित सोचने के लिए धिक्कार है, मैंने बोल दिया है तो अब मैं उसे दे दूंगा, ग्रहण करें और उसे दे देते हैं। अंगराज कर्ण नहीं, नहीं दे नहीं दे, जो शल्य है वो बोलते हैं अंगराज कर्ण से, अर्थात अंगराज कर्ण का अर्थ है कि जो कर्ण है वह अंग देश के राजा हैं, और उनसे बोलते हैं कि नहीं दे नहीं दे। जो शल्य है वह नकुल और सहदेव के मामा है, परंतु दुर्योधन ने छल से उन्हें महाभारत के युद्ध में अपनी ओर कर लिया था, और जो शल्य थे, और जो शल्य थे वह कर्ण के सारथी थे, सारथी अर्थात उनका रथ का चालन करते थे।
कर्ण बोलते हैं शल्यराज रोकना व्यर्थ है, व्यर्थ है। देखें जो शल्य हैं उनसे कर्ण बोलते हैं कि शल्यराज रोकना व्यर्थ है। देखिए वह दान के बारे में बताते हैं कुछ और बोलते हैं कि समय बीतने पर शिक्षा नष्ट हो जाती है, मजबूत जड़ों वाली वृक्ष गिर जाते हैं, नदी तालाब के जल सूख जाते हैं, लेकिन दिया गया दान और दी गई आहुति हमेशा स्थिर रहती है, इसलिए मुझे दान देने से ना रोके। देखिए जो शल्य जी हैं वह जब अपना कवच और कुंडल दान देते हैं ब्राह्मण रूप में आए हुए इंद्र जी को, तो अब बोलते हैं कि मत दीजिए, तो बोलते हैं कर्ण कि मुझे मत रोकिए, क्योंकि समय बीतने पर शिक्षा नष्ट हो जाती है, मजबूत जड़ों वाला वृक्ष गिर जाता है, नदी तालाब के जल सूख जाते हैं, लेकिन दिया गया दान और दी गई आहुति हमेशा स्थिर रहती है, इसलिए मुझे यह दान दे देने दीजिए। उसे ले लो, उसे नीचे ले जाते हैं और उसे दे दे और उसे देता है। जो कर्ण जी थे वह ले जाके कवच और कुंडल शक्र के रूप में आए हुए इंद्र जी को दे देते हैं। इस प्रकार यह हमारा नाटक जो है वह इसको हमने हिंदी में डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके ओब्जेक्टिव क्वेश्चन की चर्चा करेंगे, जिसे देखने के लिए आपका हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ओब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ। धन्यवाद।